आप भी अपनी ऑडियो को स्मार्टफोन से रिकॉर्ड करते हो तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप अपनी ऑडियो को इस प्रकार से, इस प्रकार में ट्रांसफ़र करना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। आप अपनी साउंड को फ़ोन से रिकॉर्ड करके, जैसा कि आप देख सकते हो कि इस ऑडियो को जो मैं अभी रिकॉर्ड कर रहा हूँ, वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ फ़ोन से, और साथ ही साथ मैं अपने दूसरे फ़ोन से इस ऑडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ। अगर आपके पास एक ही स्मार्टफोन है फिर भी आप उससे अच्छे साउंड क्वालिटी रिकॉर्ड करना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। स्टार्टिंग जर्नी में आपको कोई भी माइक परचेज करने की ज़रूरत तक नहीं पड़ेगी। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि मैं जो आपको आज बताने वाला हूँ आपकी वॉइस के लिए काफ़ी ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए मैं अपने फ़ोन की स्क्रीन पे आपको लेके चलता हूँ और आपको वहाँ पे बताता हूँ कि आप अपनी ऑडियो को किस तरह से सही कर सकते हो, किस तरह से बेस बढ़ा सकते हो, किस तरह से उसे क्लियर कर सकते हो। अगर आप पब्लिक प्लेस में भी जाके वीडियो बनाते हो तो आप अपनी ऑडियो को एकदम क्लियर रिकॉर्ड कर पाओगे। लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक कर देना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको यहाँ पे देखने को मिलती रहेगी।
हमने अपनी वॉइस को रिकॉर्ड यहाँ पे कर लिया। अब रिकॉर्ड करने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस जो आ जाता है, जहाँ पे हमें सब कुछ करना है और आपको बताना है कि आखिर आप अपनी ऑडियो को किस तरह से कन्वर्ट कर सकते हो। अब यहाँ पे सैंपल ऑडियो भी आप सुन सकते हो कि विदाउट एडिट और एडिट करने के बाद आपकी जो एनहेंस होगी क्वालिटी वो कैसी हो जाएगी। अब यहाँ पे सैंपल पे जैसे आप क्लिक करोगे ये प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा और आपको बताएगा कि अभी मैं कैसा साउंड हूँ और एनहेंस करने के बाद ये साउंड कैसी हो जाती है। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको सबसे पहले अकाउंट यहाँ पे बना लेना है। अगर आपके पास अकाउंट अर्ली है तो आप लॉगिन यहाँ पे हो सकते हैं, साइन अप पे क्लिक आपको कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे ना, आपके सामने एक इंटरफेस आ जाएगा ओपन होके, जहां से आप इसमें अकाउंट बना सकते हो और आपको इसमें कोई भी इशू नहीं होगा, क्योंकि ये गूगल से सर्टिफाइड है तो आपको कोई भी इशू नहीं होने वाला है। अगर आप इसे गूगल के साथ लिंक करना चाहते हो, फेसबुक के साथ लिंक करना चाहते हो, अगर आपके पास आपके पास एप्पल का कोई भी डिवाइस है तो आप उसके साथ भी इसे लिंक कर सकते हो। तो आपको गूगल वाले सेक्शन पे जाना है, मुझे यहाँ पे गूगल से लिंक करना है तो गूगल वाले ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे आप गूगल वाले सेक्शन पे क्लिक करेंगे, आपका जो अकाउंट होगा वो गूगल से क्रिएट हो जाएगा और आपसे पूछा जाएगा कि आपका कौन सा अकाउंट से हम इसे लिंक करें। आपके सामने सारे जीमेल आईडी आपके आ जाएंगे जिससे आपको इनको लिंक करना है। तो यहाँ पे अपना एक जीमेल आईडी मैं सेलेक्ट कर लूँगा और उससे मैं इनको लिंक कर देता हूँ और उसके बाद आपको बताता हूँ कि उसके बाद आपको अपनी साउंड क्वालिटी को किस तरह से और बेस्ट करना है। अब यहाँ पे देख सकते हो कि गूगल जो मैंने सेलेक्ट किया, उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, जहाँ पे आपको यहाँ पे सब कुछ बताना होगा कि डेट ऑफ बर्थ आपका क्या है। सपोज दैट मैं यहाँ पे कुछ भी डाल देता हूँ और कंटिन्यू यहाँ पे कर देता हूँ। मैं नेम जो मैंने क्रिएट किया था मेरे यूट्यूब चैनल का था, वो मैंने रहने दिया यहाँ पे। और उसके बाद साथ ही साथ मैंने ईयर और मंथ जो भी है वो ऑटोमेटिक जनरेट वहाँ पे मंथ हो गया, लेकिन ईयर मुझे डालना पड़ा। अब यहाँ पे अकाउंट मेरा बन चुका है। अब आपके सामने यहाँ पे ड्रैग करने का एक ऑप्शन आ जाता है जहाँ पे आपको अपनी ऑडियो को ड्रॉप करना है। अब यहाँ पे अपलोड ऑडियो पे आपको क्लिक करना है। अपलोड ऑडियो पे जैसे क्लिक करेंगे आपके जितने भी ऑडियो होंगे उस पर आपको क्लिक कर देना है और आपको जो भी ऑडियो लेना है। सपोज दैट यहाँ पे हम आएंगे, हमारी जो ऑडियो अभी हमने रिकॉर्ड किया है और नाउन पे जाएंगे और यहाँ पे हमारे सामने ऑप्शंस आ जाता है स्टैंडर्ड रिकॉर्डिंग का। अब यहाँ पे इस ऑडियो पे हम क्लिक करेंगे। इस रिकॉर्डिंग पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे हमारी जो ऑडियो होगी वो इन्हेंस होना स्टार्ट हो जाएगा और कुछ ही टाइम पे इसी जो एल्गोरिदम होगा, एआई होगा, इसे डिटेक्ट करके जितने भी इससे जितने भी पार्ट्स होंगे, नॉइज़ वाले पार्ट होंगे, सबको ये रिमूव वहाँ से कर देगी। और जो साउंड की जो अच्छी क्वालिटी होगी, जो कि हमारी ओनली ऑडियो होगी, बैकग्राउंड की जो नॉइज़ होगी उसे वो डिटेक्ट करके उसे रिमूव वहाँ से कर देगा। अब यहाँ पे देख सकते हो ये बताता है कि some file can take up to ten minutes से भी ज़्यादा आपके कुछ फाइल में लग जाएंगे, जो फाइल आपके बहुत ही ज़्यादा हेवी होंगे, ज़्यादा मिनट से होंगे। और मैं आपको बता दूं कि अभी ये अगर आपने प्रीमियम इनका नहीं लिया है तो एक साउंड को आप तीन घंटे के अंदर कर सकते हो। फिर से अगर आप दूसरा साउंड करना चाहते हो तो आपको तीन घंटे का वेट करना पड़ेगा, या तो अपना लॉगिन आईडी को डिसेबल करके दूसरे लॉगिन आईडी से आपको लॉग आउट जब आप करोगे उससे तो न्यू आईडी से आपको लॉगिन करना पड़ेगा। जब आप इसमें सब कुछ कर लेंगे तो आपका जो फाइल होगा वो बन के रेडी हो चुका है। अब यहाँ पे इसे आप सुनना चाहते हो तो सुन सकते हो, इनहेंस पे आपका कैसा था और अभी आपका ये कैसा हो चुका है। साथ ही साथ यहाँ से आप डाउनलोड वाले सेक्शन पे जैसे ही क्लिक करेंगे ये डाउनलोड करके आपको दे देगा और आप उस ऑडियो को आप अपनी वीडियो में मर्ज करके शॉर्ट्स वीडियो को बना सकते हो। I hope video आपको काफ़ी पसंद आई होगी। तो वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो एक लाइक तो बनता है। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि इनशॉट का भी आपको फीचर्स यूज करना है, जहां पे आपको ऑडियो बूस्ट का एक ऑप्शन मिलता है, उसे जाके यूज जरूर करना। अगर इनशॉट से आप अपनी ऑडियो को इम्प्रूव करना चाहते हो या लेक्सिस से करना चाहते हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना, ताकि नेक्स्ट ट्यूटोरियल मैं उसके लिए आपके लिए लेके।